Hello my dear ones, आज इस वीडियो में बात करने वाली हूँ एक और OCD के केस के बारे में ये एक लड़की का केस है जिसको कई सारी तरीके की OCD थी और बच्छपन से ही OCD की परिशानी थी लेकिन उसको पता नहीं था उसके बच्छपन में कि उसको OCD की प्रॉब्लम है एविन बढ़े ह उन्हें के बाद भी कई सालों तक उसको OCD रही तो उसको पता नहीं चला कि उसको ये OCD है जब OCD थोड़ा बढ़ा और awareness आई तब पता चला कि ये OCD की प्रॉब्लम तो उसको बच्छपन से है अलग-अलग themes change होती रहती है और फिर उसने अपनी OCD से चुटकारा पाया ये जो एक लड़की है इसकी उम्र है 33 अब इसको क्या एक आदत पड़ी इसको या आदत पड़ी कि जब भी कोई काम करती उस काम को लेकर जैसे इसने सपोस कीजिए कोई presentation बनाई तो उसकी एक extra copy एक folder में बनाकर save कर ली कोई किसी को message बेजा तो उसका एक screenshot लिया और उसको इसने अपने पास बनाकर save कर लिया एक folder बना लिया अब बताईए कोई important message हो कोई भी important file हो तो उसकी copy बनाकर आप अपने पास कभी save कर ले तो एक अलग बात है लेकिन अगर आप कोई भी message भेज रहे हैं और फिर आप उसका screenshot लेकर रख रहे हैं या कोई भी आपने file create करी या even आपने कुछ भी document ready करा और आप सबकी एक अलग से special folder बना मना के उसको extra save करके रख रहे हैं मतलब बहुत ही extra precautionary आप हो गए हैं तो ये कहीं ना कहीं अंदर आपके कोई fear है इस वज़े से हो रहा है क्योंकि important चीज़ों के लिए सब एक backup रखना पसंद करते हैं लेकिन हर च nature है कि ये बहुत अच्छी तरीके से अपने सब काम को organized way में करना चाहती है और हर जिसका एक backup रखना चाहती है ताकि कभी भी किसी चीज़ की जुरत हो तो ये करें तो इसको ये नहीं समझ में आ रहा था कि normal किसी से भी chat होई तो उसके भी screenshot लेकर रखना save करना ये normal बात नह नाम ये शुरुबाद में बताने में हेजिटेट करी थी वो नाम था उसके ex-boyfriend का वो नाम उसके दिमाग पे अक्सर आथा ओर जबान पर भी आ जाता था जैसी मेरा नाम कष्छी का है तो ऐसे नाब का कष्छी का कष्छी का ऐसे उसका उसके boyfriend का नाम उसके मूंग पर इस इस तरीके से उसके boyfriend का नाम उसकी जबान पर आता रहता तो कई बार आता रहता तो बीच में भी आनायास इस तरीके से आ गया और इस तरीके से आता था लेकिन जब भी वो किसी लोगों के साथ होती थी अपने office में या घर पर relatives के बीच में कहीं पर भी तब किसी के सामने नहीं आता था उसने कभी ध्यान में नहीं दिया उसको ऐसा लगा कि उससे काफी deep close connection था तो इस वज़े से still उसके दमाग में वो आता ह जबकि ऐसा कोई connection नहीं था लेकिन ये एक OCD pattern था वो समझ नहीं पा रही थी और इसके दमाग में ये नाम आता था और वो इस तरीके से verbalize करती थी उसको इसको एक ये भी theme था इसके अलावा इसको ये theme था कि कोई भी अगर इसको कहीं देख लेकि कोई इनसान थूक रहा है है ना ऐसे हो जाता है ना कि हम जड़क वग्यारा पर जा रहे होते हैं घर में भी है को इनसान इस तरीके से थूक रहा हुता है तो ऐसे कई बार देख लेते हैं तो देखकर किसी को भी ऐसा नहीं कि कोई गिननी आएगी लेकिन इसको कुछ जादे ही आती थी फिर उसके मों में बहुत देर तक पूरा का पूरा लार बहुत जादा बनती थी पूरा मुह भर जाता था और फिर ये उसमें मुह में इसको भरे रखती थी और फिर स्पिट करती थी इस तरीके से आदा था एक घंटे तक कई बार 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 थूकते रहना बार बार मुह में थूक बहुत की बात है इस वज़े से ऐसा हो रहा है कि इसको जाते ही गिनाती इसने इमाल लिया था boyfriend वाले नाम के लिए इसने इमाल लिया था कि मेरा बहुत close उससे कई सालों का रिष्टा था इस वज़े से ऐसा है कि अभी भी शायद मैं उसे अटैश्ट हूँ और जो उसका स्क्रीन शॉट लेने वाली बात थी उसने अपने आपको बहुती wise intelligent text or precautionary की मुझे सब चीजों को अपने पास रखना है कि कभी भी कोई चीज की ऐसी जुरत होगी तो मेरे पास होनी चाहिए यह सब मालिया था मतलब सब का justification कर लिया था इसने बिमारी के तरफ ध्यान नहीं किया था अच्छा कभी किसी से problem sharing नहीं करी तो कोई और भी कैसे यह बताता कि यह कोई problem नॉर्मल बात नहीं है अब यह सब चीज़े जब time के साथ साथ बढ़ती जा रही थी और noticeable होती जा रही थी लोग भी ऐसे notice कर रहे थे कई बार ऐसे office में भी टोग देते थे कि क्या चुटी-चुटी बातों का backup लेते रहे तो क्या screenshot ले रही है एक दो बार इनके click ने टोग दिया तो फिर उनको बुरा लगने लगा थोड़ा सा यह दूसरे लोगों से distance maintain करने लगी relationship में प्रॉब्लम आने लगी छुपा कर उस करने लगी दीरे दीरे फिर और आपका भी है इस तरह की कान यूश्वल होता है तो notice में आने लग जाता है लोगों के अब इनके मन में यह सब चल रहा है कि यह लोग सब समझने रहे हैं यह लोग मेरी तरह sharp निया intelligent निया इसलिए इनको problem हो रही है जबकि actual में इनको problem थी इ इनको लगा कि शायद कुछ तो problem है और उन्होंने इंटरनेट पर सर्च किया तब इनने बता चला कि यह OCD behavior है तब इनको awareness आई और तब यह जब केस मेरे पास आया तो मैंने इसे पूछा कि यह जो तीन आपको में problem अभी हो रही है इसके अलावा भी और कभी कोई ऐसी problem रह थी कोई भी चीज अगर मेरे सामने कोई भी बोल देता था कि जैसे तू पागल है तो ऐसे तू पागल है तू पागल है तू पागल है तो तुर दिन में मैं इस तरीक से repeat करते थी कि अच्छा ठीक है तो फिर कब तक चला है यह और उने बोला बस जैसे बड़ी हो गई बहुत ज़्यादा थूकने की एक वो थी तो उनके पास ही बिस्तर के पास ही एक लोटा रखा वाता जिसमें वो थूकते रहते थे और उससे देखकर इनको बहुत घिन चड़ती थी और एक अध़ बार ऐसा भी होता था कि घर में कोई चलते पर तैसे लोटे में लात लग तो वो सब थूक थूक वहां पर फैल गया कि इन्होंने याद करके बताया कि ये मुझे थूकने वाली जो प्राब्लम है ये बच्पन में भी बहुत थी कि ऐसे बहुत गिंचरती थी कि दादा जी उसमें थूकते रहते थे या ऐसे एक बार थूक थूक सब जह के फैल दिय तो फिर में भी बहुत थूकती रहती थी मेरे मुह में भरा रहता था स्कूल में वी जाती थी तो पूरा मं में थूक ही थूक भर जाता था तो साफ लिखती थी तो साफ लिखने में क्या हुदा है कि थोड़ा सा टाइम ज्यादा लगता है तो कई बार काम इंकम्प्लीट रह जाता था तो बहुत डाट बाट पड़ती थी तो टीचर ना डर आती थी तो यह थोड़ा सा डरती थी और वो डर उसमें तीचर तो इसलिए ने डरा रही कि से बहुत इरिटेटेट सा रहती थी बहुत परिशान रहती थी लेकिन जब जब प्रेशर पड़ा तो उन्हों ने थोड़ा सा पनी स्वीट बढ़ाई और काम कंप्लीट करने लगी तो एक बार क्या हुआ कि इनका काम सारा पूरा कंप्लीट था और इनके स्कूल में जब अची और वहाँ पर टीचर ने कॉपी मंगी तो इनके पैग में कॉपी नहीं थी अब को पई नहीं थी इस वजे से टीचर नेटार और टीचर को लगा कि शाय खर गई तो छुपाती इनको खर पर भी वह कॉपी नहीं मिली और इनकी कॉपी कहीं घुम हो गई थी और वो और कॉपी घुम हो गई थी तो किसने चुराई क्या हुआ यह तो नहीं पता चल पाया क्योंकि आज कल तो स्कूल में कामरे लगे होते हैं लेकिन पहले टाइम में तो नहीं होते थे ऐसे कैमरा वगेरा तो शायद है किसी ने assembly वगरा की time पर इनकी copy निकाल लियोगी तो वो पता ने चल पाया, तो copy इनकी चुरा ले गई थी, तो इनको तब से किये था कि कोई भी चीज़ करो, तो वो एक बार और अपने पास कहीं और लिख कर रख लो तो उन्हों बोला कि जो भी कोई एसी strict teacher होती थी, तो ये उसकी दो copy बनाती थी एक copy में तो पूरा वो काम करना स्कूल लेकर आना और सेम वही काम एक और copy में करकर अपने पास घर पे रखना तो आप यानि कि आप देखिये कि उसकी भी connection इनके childhood में बल गए जो अभी इनको था कि हर चीज़ का मुझे backup लेकर रखना है तो ये copy वाला जो हाथसा हुआ कि teacher ने बहुत जाता data strict punishment दिया वो इतना इनके दिमाग में शौक की तरह सेट हो गया कि ये हर subject की जो भी teachers बहुत strict होती थी जिसकी teacher बहुत strict थी तो उसकी ये दो copy बना कर रखती थी एक safety के लिए अपने घर पर कि अगर कहीं गुम हो जाए या कुछ ऐसा हो जाए तो फिर मुझे परिशानी नहों तो यहाँ पर भी इस चीज़ के pattern के दमाग में मिल गए फिर boyfriend का जब इनोंनों बताया कि ये college में थी तो एक लड़का इनकी life में था तो उसने काफी इनको starting में pamper कर रहा होगा काफी अची तरीके से रखता होगा लेकिन बाद में इन लोग का break up हो गया तो वो उसे इतना deeply attached थी इतना deeply attached थी कि जब वो break up कर रहा था तो इनोंने उसके पैर पर पढ़के उसे बहुत रोना, गिडड़ाना कि मुझे मत छोड़ो, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकती और बहुत ही ज़ादा emotional trauma बहुत deeply hurt हो गई थी यह उस break up से, इतना hurt हो गई थी कि इनको 2-3 साल उस break up के सदमे से बाहर निकलने में लगे थे तो वहाँ पर भी जब बहुत ज़ादा deep connection होता है आपका किसी परसन से और फिर उसके बाद भी उन्होंने काफी टाइम तक उसकी life में क्या चल रहा है जानने के लिए तरह तरह से कभी common friends के जरीए, कभी कुछ और जरीए इस तरहिके से ताका चाकी जालू रखी थी तो जब आपके subconscious को किसी भी एक चीज के इतनी आदत हो जाती है किसी भी person के आदत हो जाती है या आप एक एरिया पर जालो से जादा focus करते हो तो वहाँ पर क्या होता है उसके patterns बहुत strong हो जाते हैं तो मैं आपको यह बताना चाहरी हो कि जो उनको परिशानी थी जो उनको पहले परिशानी नहीं लगती थी उन सबके connections भी इनके पहले सालों में थे तो आज आप जिस भी problem से जूज रहे हैं उसके कही ना कहीं कोई ना कोई links आपके अंदर पड़े होते हैं बस आपको wisely उनको डूढना होता है अब link क्यों डूढने होते हैं डारेक्ट हम problem क्यों नहीं solve कर सकते हैं इसलिए डूढने होते हैं उससे आपकी understanding बहुत अच्छी हो जाती है और आपको समझ में आजाता है mind की functioning कि mind ऐसी function करता है उसके पास जो भी experiences कुछी references होते हैं और इसके basis पर जो से interpretations निकाली होती है वो सब mind की level पर सेव होती है और क्योंकि mind अपने old patterns को use करने में बहुत ही अच्छा फील करता है क्योंकि उससे उसकी energy कम लगती है तो वहाँ पर इस वजह से जब आपको यह सब understanding develop होती है कि यह तो normal functioning है mind की और इस वजह से यह सब परिशानी हो रही है कि मैं आज ऐसा कर रही हूँ अगर हर चीज का मुझे backup लेना है कि यह जूटती है तो वो उसका एक connection मेरे past से है क्योंकि past में मेरे साथ ऐसा होगा था कि जब मैं छोटी थे तो मेरी copy खो गई थी अब वो copy खोने के वज़े से मैं एक और copy maintain कर दी थी तो वो insecurity वो fear अभी भी मेरे अंदर है कहीं और उसकी वजह से ऐसा होता है या दादा जी की जो तब बत्वाला था कि वो थूखते रहते थे वो सब मुझे उस टाइम पर इतनी घेंचड़ी उसकी कि आज भी मेरे अंदर वो trigger set हुआ है कि आज भी अगर मैं किसी पैसा देख लो तो यह स्तरीक से यह होता है वो जो boyfriend था मेरा उससे में इतना deeply connected थी इतना रोई गिडगड़ाई इतना प्यार attachment था मेरा तो उसकी वज़ा से उसका नाम मेरे दमाग में एक trigger की तरह set हो गए जो repeat होता रहता है तो इस सब से आपको understand करने में मुझे मिलती है कि just a triggering situations है जो ऐसे आपके दमाग में इससे related links पड़े वे हैं और वहां से यह सब चीज़े generate हो रही है और आप अभी भी उस loop में है तो इससे आपको understanding के बाद उन चीज़ों से connections break करना असान हो जाता है तो जब इनको समझाया गया कि इनके साथ यह जो सब हो रहा है तो वो सब चीज़े उसके links हैं अब क्या होता है कि कुछ links हमारे अंदर पड़े होते हैं कुछ हमारे अभी जो habits हमारे अंदर पड़ गई होती है उससे कुछ नए links और पैदा हो जाते हैं तो अभी हमें यह समझने कि जो चीज़े पहले से attached हैं उनसे भी detached होना है और जो अभी नए link बनने को तयार है उनसे भी हमको अपने आपको बचा कर रखना है क्योंकि अब इनके साथ और नई चीज़े क्या हो रहे थी इनोंने मुझे बताया कि इनको अब तीरे तीरे चेक करने की आदत भी बहुत जादा अंदर अंदर अर्ज उठने लगी थी कि मैं चेक करूँ जैसे अपना बैग चेक करना अपने रूँम का दरवादा इनोने लग किया आपने अलमीरा को चेक करना तो यह दो तीन चीज़ों को चेक करने करने का इनोने buenos किया कि एक्दम सटल ली कोछ अनके मन में जादा ही इच्छा आने लग गए है कि यह चीज से चेक करना अब इस पर ध्यान नी देंगे तो फिर जनलाइस वें और बढ़ने लग जाएंगी एक से दूसरी चीज दूसरी चीज बढ़ने लग जाएगी तो और लिंक्स बढ़ने से भी लोकना है और जो पुराने लिंक्स है उनसे भी हमें अपना कनेक्शन ब पर उसन बाद्री होता है कुछी है तो हम अलर्ट हो जाते हैं। हमने से बुट और डिनस से ही किसी भी ऑपसेश्न या कमपार्शन को रोका जासकता है। अब दिखिए क्या होता है हमारी सेंसे से पांच सेंसे के उपर है मन, मन के उपर है बुद्धी और बुद्धी के उपर है आत्मा, आपका चेतन्या, आपकी जागरोगता, तो आप अवेरनेस का इस्तमाल करकर मन और बुद्धी के इस्तर के जितने भी जोल मेल हैं, जो भी मत तब वो मिलकर पूरा का पूरा क्या करते रहते हैं, आपकी जिंदिगी में उलजाते रहते हैं आपको तो अब उस सब चीजों से आपको बचना होता है, सब उनके जहमेलों से तो अपको क्या करना होगा, अब एनस का इस्तमाल करना होगा, तो जैसे ही कोई भी ट्रिगर मिलत वो unconscious behavior क्यों था? क्योंकि अंदर एक insecurity का link पड़ावा था, कि कल को अगर यह miss हो गया, तो मैं कहां से लाओंगी, कुछ problem हो जाएगी, तो उसे मन एकदम से, उसे insecurity की बज़र से, ऐसे impulsive behavior के लिए उनको तयार कर देता था, तो वहां पर जो बुद्धी थी, वो भी क्या है, past experiences क पर judgment निकालते रहते हम कई बार, कि हां ऐसा हुआ था, तो ऐसे तो safety रखनी चाहिए, सही गलत, बुद्धी सही गलत बताती है, तो बुद्धी भी कई बार past experiences से influence हो जाती है, लेकिन उसके भी उपर एक awareness है, awareness का level, उस level से जब हम operate करना start कर देते हैं, कि past में जो हुआ था, जिरो थोड़ना है, कि वो हमेशा ही ऐसा होता रहेगा, जनलाइस क्यों कर रहे हैं, जब हम छोटे थे, नहीं बताता, हो गया ऐसा, लेकिन आप हम समझदार हो गए हैं, अब थोड़ना है कि ऐसा होता रहेगा, तो मन के सरपर, क्योंकि मन का जो एक काफी developed हो है, उसी को हम तो अभी वहाँ पर उसमें भी गलती हो सकते हैं, कई बार कैते हैं, हमारी बुद्धी भी ब्रष्ट हो जाती है, तो बुद्धी ब्रष्ट हो जाती है, तो उससे भी उपर के लेवल पर हमें जाना पड़ता है, अवेरनेस के लेवल पर, तो जब हम अपने अवेरनेस के ल आपके अंदर हो नाम अपने आप पिरूख जाएगा आपको कुछ नहीं कहना सफाई नहीं देनी यह इसलिए आ रहा है यह रोकने कुछ जस्ट आप अवेर हो जाएए जैसे आप अवेर होंगे आपके मन के नाटक बंद हो जाएंगे इसी तरीके से जब भी आप कोई भी मैस सबसे बड़ी प्रॉब्लम है जितना आप कंपल्शन करेंगे उसीदी का रिइंफोर्समेंट होता रहेगा तो इससे उनको बताया गया कि आपको शुरू में हो सकता है और जाए और आपको हो कि इसका और ले ले आगे से नहीं लेंगे लेकिन आपको रोकना है तो रोकना ह आज से मतलब अभी से लोकना है तो यह आपको करना पड़ेगा शुरू में आट दस दिन आपको बहुत तकलीफ होगी लेकिन आट दस दिन के बाद धीर धीर नॉर्मल हो जाएंगे तो बात मानने और यह कर लिया इसी तरह किसे अगर कोई थूक रहा है या कुछ भी है पहले भी लोग राक की बाल टी लोटे सरी किस ऐसे रखते थे आज भी किसी को ज़रूती तो रखते हैं कि आप थी कि हॉस्पेटल में को एडमें उटता है नहीं उट सकता तो उसको यूरेन पॉटी सब उसको थूकना हो कुछ हो सब मही पर उसके सामने एक पॉट रखा ज दिखाए दे तब ही बस एक अवैनेस रखें कि यह शरीर की एक नॉर्मल प्रक्रिया है ऐसा सब के साथ होता है कोई भी अगर बिमार होगा तो फिर उल अचारी वश इस तरीके से वही पर ही थूकेगा और कोई भी जो उसकी केर टेकर होंगे वो उसको क्लेम कर देंगे तो मुं में सब कोई खटा हो जाता है वो धीरी धीरी काम होगा क्योंकि यह क्या है वाडी का एक आटो रिस्पॉंस है जो एकदम से बाकी आपका जो बैक अप लेना है वो जल्दी रूख जाएगा जिस सरीके से आपका कोई भी और बिहेवियर है चाहे वो आपका बैक अप ल इसको जाने में समय लगेगा तो तो पेशन्स रखना है क्योंकि बॉड़ी अब ऐसे रिस्पॉंस होगे है तो बॉड़ी के रिष्पॉंस को रिवर्स करने के लिए थोड़ी जादे मशक्कत करनी पड़ती है तो उनको बताया कि पेशन्स रखना पड़ेगा लाइफ स्ट सिग्रिट की जो आदत थी उसको छोड़ने के लिए बोला गया जंग फूड बहुत जाद खाती थी ओफिस में कॉफी पीते रहना इस तरीके से रात को भी काम करना यह जो बहुत सारे लाइफ स्ट्राइल इशूस थे वो सब चीज़े सुधारी उनकी उनको बताया गया कि आपके फूड से आपके माइंड का बहुत डीप कनेक्शन है खानी पीनी क्या दत सुधानी है एक्सिसाइज करनी है तो तमाम बहुत सारे चेंजिस करवा कर उनको उनकी OCD से छुटकारा दिलाया गया और आप वो पूरी तरीके से ठीक हैं जैसे वो ठीक हो सकती हैं से आप भी ठीक हो सकते हैं तो OCD से घबराने की बात नहीं होती है OCD आपको अगर हो गया है या आपकी किसी अपने को हो गया है तो आप रिलैक्स रहिए उनको हिम्मत दीजे और खुद को भी हिम्मत दीजे कि OCD बस सही तरीके से लाज करने से बिना किसी दवाई के असानी से ठीक हो जाएगा OCD बाले बहुत परेशान रहते हैं इस वीडियो को जरूर शेर कीजे ताकि हर OCD तक ये वीडियो पहुंचे और उनको हिम्मत मिले कि जिस तरीके से ये ठीक हो सकती है उस तरीके से वो भी ठीक हो सकते हैं जिसकी जैसी परिशानी है हल उसका जरूर होगा कोई भी ताला मेना चाबी के होता ही नहीं है तो किसी भी तरीके की OCD क्यों नहीं हो ठीक तो 100% हो ही जाएगी अपना खास ख्याल रखेगा मैं मिलूंगे आपसे एकस वीडियो में